अगर आपकी भी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं या फिर हड्डियों में से कटकट की आवाज़ आती है, कैल्शियम की कमी है, विटामिन डी की कमी है, इम्यूनिटी वीक है, बहुत जल्दी थकान महसूस होती है, तो आज की Rumavlogs की वीडियो आपके लिए डेडिकेटेड है। जी हाँ, आज के वीडियो में मैं आपके लिए इन सारी परेशानियों से निजात दिलाने के लिए एक ऐसा घरेलू कारगर उपाय लेकर आई हूँ, जिसे अगर आप रोज़ एक भी खाना शुरू करोगे तो आपको हड्डियों से जुड़ी सारी arthritis, जॉइंट पेन जैसी सारी परेशानियों से केवल आठ दिनों में ही इफ़ेक्ट दिखना शुरू हो जाएगा। बस तो फिर बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या करना है। नमस्कार, स्वागत है आपका अपने Rumavlogs के चैनल पर। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को आप पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो नीचे लाल रंग की बटन दिख रही है उस पर भी क्लिक ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कटोरी यानी कि 250 ग्राम देसी घी चाहिए। अब इसी घी में से दो बड़े चम्मच घी निकाल कर हम एक पैन में डाल देंगे। घी गर्म होने पर इसमें खाने वाला गोंद 100 ग्राम डालकर उसे अच्छी तरह फूलने तक फ्राई करें। आपको पता है घी को सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। शुद्ध देसी घी को सुपर फूड भी कहा जाता है क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट के साथ एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल खूबियों से भरपूर होता है। घी में भरपूर मात्रा में vitamin A, E, K two, calcium, omega three fatty acid, vitamin C के गुण पाए जाते हैं जो सेहत और कमज़ोर हड्डियों की समस्या को दूर करते हैं। वहीं गोंद से हड्डियां मजबूत होती है और हार्ट से संबंधित बीमारियों का खतरा कम होता है। गोंद अच्छे से फूल गई है, अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। अब इसी पैन में 100 ग्राम मखाना डालकर अच्छे से पकने तक भूनना है। कई रिसर्च से पता चला है कि मखाना का सेवन शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम प्रदान करता है, जिससे बोन हेल्थ लंबे समय तक बनी रहती है। साथ ही मखाना जॉइंट पेन और गठिया, arthritis जैसी बीमारी की संभावना को कम करता है। मखाना अच्छे से पक चुका है, अब इसे भी प्लेट में हम निकाल लेंगे। अब 100 ग्राम बादाम लेकर इसे मॉइस्चर निकलने तक भूनना है। बादाम में कैल्शियम की अच्छी मात्रा होती है जो बोन्स की हेल्थ के लिए ज़रूरी न्यूट्रिशन है। बादाम में कैल्शियम के साथ magnesium, manganese, vitamin K, protein और कॉपर, जिंक भी पाया जाता है। इन सभी से हड्डियाँ मजबूत बनती हैं। बादाम का मॉइस्चर निकल गया है, अब इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे।
अब 50 ग्राम अखरोट लेकर इसे भी भूनना है। अखरोट का सेवन करने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं, क्योंकि अखरोट में अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है। अखरोट में कैल्शियम और फास्फोरस भी पाया जाता है, जो हड्डियों में ऑस्टियोपोरोसिस होने से रोकता है। साथ ही कॉपर बोन मिनरल डेंसिटी को भी बनाए रखता है। अखरोट अच्छी तरह भून चुका है, अब इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब 100 ग्राम किशमिश लेकर थोड़ा भून लेंगे। किशमिश का साइज़ भले ही छोटा होता है, लेकिन इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, जो कि हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। ये हड्डियों की डेंसिटी को बढ़ाकर हड्डियों को मजबूत करता है। किशमिश में विटामिन ए पाया जाता है, जो आँखों की रोशनी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हुआ है। किशमिश अब भून चुका है, अब इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। किशमिश निकाल कर गैस को बंद करना है और गरम पैन में ही दो टेबलस्पून भर के यानी कि 30 ग्राम सनफ्लावर सीड्स, 30 ग्राम पम्पकिन सीड्स और 30 ग्राम चिया सीड्स को लेकर भूनना है। सनफ्लावर सीड्स यानी कि सूरजमुखी के बीज हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। इनमें मैग्नीशियम के गुण अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जो हड्डियों के लिए लाभदायक माने जाते हैं। ये हड्डियों को मजबूत करता है और जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने में मदद करते हैं। इनमें मौजूद जिंक, सेलेनियम और अन्य पौष्टिक तत्व इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और इन्फ्लामेशन वायरस से लड़ने में मदद करते हैं। वही पम्पकिन सीड्स यानी कि कद्दू के बीज में कैल्शियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो हड्डियों के विकास, उनके निर्माण और देखभाल के लिए ज़रूरी तत्व है। वही चिया सीड्स में फाइबर अधिक होता है, जो कॉन्स्टिपेशन से भी बचाता है, भोजन को पचाने में मदद करता है। वज़न कम करने के लिए भी इसे एक बेहतरीन बीज की कैटेगरी में शामिल किया गया है। साथ ही हड्डियों को मजबूत बनाने, हार्ट को हेल्दी रखने में भी चिया सीड्स के फ़ायदे होते हैं। अब इन बीजों का मॉइस्चर अच्छी तरह निकल गया है, अब इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक बर्तन में 250 ग्राम गुड़ और आधा कप पानी डालकर एक तार आने तक पकाना है। गुड़ में भी कैल्शियम होता है, जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। अब ये गुड़ एकदम पक चुका है और लगभग एक तार भी आ चुकी है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब पहले वाले पैन में बचा हुआ घी डालकर गैस को शुरू कर देंगे। अब इसमें एक कप सूजी और आधा कप गेहूं का आटा डालकर तीन से चार मिनट तक भून लेना है। सूजी शरीर में एनर्जी बढ़ाने में मदद करती है और शरीर के कार्यक्षमता को बढ़ाने में भी मदद करती है। ये एनीमिया से भी बचाव करती है और हाई कोलेस्ट्रॉल से रक्षा करती है। वहीं गेहूं में विटामिन ई, सिलियम और फाइबर पाया जाता है, जो कैंसर की सेल्स को पनपने से रोकता है।
तीन से चार मिनट हो चुके हैं और हमारी सूजी और आटा भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इन ड्राई फ्रूट्स और सीड्स को हम मिक्सी जार में डालकर इसे दरदरा पीस लेंगे। इनका एकदम पाउडर नहीं बनाना है, इसे इस तरह से दरदरा ही रखना है। हमने सीड्स और नट्स का तो पाउडर बना लिया, लेकिन किशमिश को हमने वैसे ही रखा है। गोंद और मखाना दोनों को हमने मिक्सी ग्राइंडर में सिर्फ दो से तीन सेकंड के लिए ही चलाया है। अब गुड़ के अंदर सूजी, आटा, ड्राई फ्रूट्स, सीड्स और मखाना और गोंद के पाउडर को हम डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसके मीडियम साइज़ के लड्डू बना लेंगे। आपको रोज़ एक लड्डू खाना है। अगर सुबह के समय खाली पेट एक लड्डू खाएंगे तो और भी फ़ायदा होगा। आपको रोज़ लड्डू खाने पर आठ दिनों में ही समझ में आने लगेगा कि धीरे-धीरे आपकी कमज़ोर हड्डियों में ताकत तो आ ही रही है, साथ ही जॉइंट पेन भी कम हो रहा है। इन लड्डुओं की टेस्ट का तो क्या कहना, आ हा हा हा, इतने टेस्टी है ना ये लड्डू कि बस खाते रहने का मन करता है। लेकिन बस एक ही लड्डू एक समय पे खाना है और वो भी दिन में एक बार। आप चाहे तो दूध के साथ भी इन लड्डुओं को खा सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगली नई स्किन, हेयर और health related recipes और रेमेडीज़ के साथ। तब तक के लड्डू खाकर अपने आप को फिट रखें और खुश रहें। Take care, thank you.